Radhe Radhe everyone, POOJA CORNER VLOG में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आप सभी को कलश स्थापना की बहुत ही सरल विधि बताऊंगी। तो फ्रेंड्स देखिए, कलश स्थापना करने के लिए हमें सबसे पहले तो कलश चाहिए। पीतल, मिट्टी, तांबे किसी का भी कलश आप ले सकते हैं। बस ध्यान ये देना है कि कंठ पे मौली जरूर बांधना, बांधी हुई हो तो ज़रूर आप बांध लें जब भी कलश स्थापना करें। और फ्रेंड्स देखिए, कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह बहुत ही जैसे शुभ माना जाता है, तो कलश पे स्वास्तिक का चिन्ह जरूर बना लें। फ्रेंड्स, अगर आप नवरात्रि में कलश स्थापना कर रहे हैं तो भी आपको इसी प्रकार करना है। अगर आप कोई अन्य पूजा, बड़ी पूजा कर रहे हैं, कलश स्थापना करना चाहते हैं तो भी आपको इसी तरीके से कलश की स्थापना करनी पड़ेगी। कंठ को बांधना है और उसके बाद हम यहाँ पे स्वास्तिक बना ले रहे हैं फ्रेंड्स। और उसके बाद फ्रेंड्स, जब भी आप मार्केट से लेके आइए कलश को, तो ध्यान दीजिए कि आप ना अच्छे से धुल लीजिएगा, गंगा जल उसमें छिड़क दीजिएगा और धुल, क्योंकि गंदा नहीं होना चाहिए, इस वजह से मैंने इसको पहले ही धुल के रख लिया था। सबसे पहले गंगा जल करेंगे, उसके बाद हम कलश के कंठ तक जल भरेंगे, शुद्ध जल। गंगा जल डालने के बाद आपको शुद्ध जल अच्छे से कंठ तक भर लेना है। ध्यान दीजिएगा कि मिट्टी का अगर कलश हो तो कहीं पानी रिस तो नहीं रहा है, ये इस बात का ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले इलायची, लौंग, एक सुपारी डाला, एक हल्दी डाली, एक का सिक्का डाला है और चावल डालना है थोड़ा सा, सफ़ेद अक्षर डालने हैं, फूल और डालना है थोड़ा सा। उसके बाद फिर हम डालेंगे, आपको चाहिए पान के पत्ते, पान के पत्ते ले सकते हैं, आम के पत्ते ले सकते हैं, अशोक के भी पत्ते लिए जाते हैं कलश स्थापना में। तो अगर आम को, आम का पत्ता आपको इस तरीके से मिल जा रहा है तो आप ले लीजिए, और नहीं तो अशोक के पत्ते ले लीजिएगा। नारियल जब भी लें तो आप अच्छे से देख लीजिए, पानी भरा हुआ होना चाहिए, खाली वाला नारियल नहीं होता है। तो इस बात का ध्यान दीजिएगा कि जटा वाला नारियल हो और अच्छे से उसमें पानी बज रहा हो, तो बजा के आप लोग देख भी लीजिएगा। इस तरीके से चुनरी लपेट देंगे और उसके बाद मैं यहाँ पे ना मौली से अच्छे से बांध दे रही हूँ ताकि हमारी ये जो चुनरी है वो गिरे नहीं, सरके नहीं। तो इस तरीके से मैंने मौली से अच्छे से बांध दिया है। इस प्रकार आपको बांध लेना है। तो फ्रेंड्स, उसके बाद एक कटोरी हो या फिर मिट्टी की कटोरी हो या कोई आपके पास स्टील की कटोरी हो, वो भी ले सकते हो। तो इस तरीके से मैं जब कलश ले रही थी ना, तभी लेके आई थी ये इसके ऊपर ढकने के लिए। तो उसमें आपको ना गेहूं भी बहुत लोग रखते हैं और या तो फिर आप अक्षत रखिए, सफ़ेद अक्षत रखना है आपको, साफ पूजा वाले जो होते हैं एकदम खड़े खड़े से। तो इस तरीके से मैंने रख लिया है। उसके बाद हम यहाँ पे चावल ले ली हूँ और उसके बाद आपको बनाना है अष्ट कमल। आठ इस तरीके से आपको लाइन खींचनी है, आठ, ध्यान दीजिएगा, इसी तरीके से आपको करना है। अष्ट कमल दल कैसे बनता है वो भी मैं आप लोगों को आज दिखा दे रही हूँ। तो इसी तरीके से आपको खींचना है। उसके बाद सारे जो हैं इस तरीके से आपको थोड़े-थोड़े करके मिला देने हैं। तो देखिए इसमें आठ होंगे, आठ कमल दल बन गए हैं, अष्ट कमल दल इसको बोलते हैं। इसी पे आपको जैसे आप अगर ज्योति जला रहे हैं, अखंड ज्योति जो इसी पे बना के रखते हैं, खाली नहीं रखी जाती है, और कलश की स्थापना भी इसी पे किया जाता है। और या तो आप सास्ती का चिन्ह बना लीजिए। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे कर दूंगी कलश की स्थापना। और देखिए आपको जैसे पूजा करेंगे तो आपको पूजा भी करनी है, जल चढ़ाना है, अच्छे से हल्दी टीका करना है। तो इस तरीके से डेली आपको कलश की पूजा की करनी पड़ेगी, तो करनी चाहिए। और एक तो विधि ये हो गई, और दूसरी विधि जो कलश स्थापना की है वो जो आप ज्वारे बोते हैं वो ज्वारे पे कर सकते हैं। तो एक तो विधि ये हुई, उसके बाद मैं दूसरी विधि भी आप लोगों को दिखा दे रही हूँ कि कैसे आप दूसरी विधि से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, जो मैंने ज्वारे उगाए हुए थे, तो जब ये ज्वारे आप करेंगे तो साइड्स में ज़्यादा करेगा, बीच में थोड़ा कम रखिएगा। तो ये बीच में इस प्रकार बहुत लोग इस तरीके से कलश स्थापना करते हैं। इस तरीके से भी करना सही है, दोनों ही तरीके से कलश स्थापना की जाती है, दोनों तरीके से आप कर सकते हो। उसके बाद पूजा विधि वही होती है कि आपको नौ दिन आपको कलश की भी पूजा करनी है, ज्वारे की भी पूजा करनी है। तो अच्छे से आप जल पहले थोड़ा थोड़ा चढ़ा के उसके बाद आपको फूल चढ़ाना है, हल्दी चंदन रोली आपको चढ़ाना है और आरती भी आपको करनी है। और फ्रेंड्स दोनों ही तरीके एकदम सही हैं। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा, यूजफुल लगा होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को फ्रेंड्स फैमिली में शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स फिर से मिलूंगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।